नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया और आपका स्वागत है HDV News पर। इस वक्त की आपको एक बड़ी खबर बता दें और सवाल इस समय ये उठ रहा है कि क्या प्रधानमंत्री narendra modi की हत्या की साजिश रच रहा है विपक्ष? आप सोच रहे होंगे ऐसा सवाल क्यों, और इस समय ये बड़ा सवाल इसलिए उठाया जा रहा है क्योंकि केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह का एक बड़ा बयान सामने आया है। दरअसल केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने इंडिया टीवी से एक्सक्लूसिव बातचीत की है और इस बातचीत के दौरान गिरिराज सिंह ने कहा है कि विपक्ष प्रधानमंत्री मोदी की हत्या की साजिश कर रहा है। आगे उन्होंने बात को बढ़ाते हुए कहा कि पंजाब में तो Congress ने पूरी व्यवस्था कर दी थी, पंजाब में तो narendra modi को महादेव ने बचा लिया। फिर आगे उन्होंने कहा कि टुकड़े टुकड़े गैंग मोदी को खत्म करने में लगा हुआ है और टुकड़े टुकड़े गैंग में सबसे आगे Congress पार्टी है। तो यहां पर बड़ा बयान, अ, गिरिराज सिंह का। और गिरिराज सिंह ने कहा कि इस मामले में Congress नेतृत्व की जुबान भी नहीं खुली। इस मामले में ना तो Rahul gandhi ने कुछ बोला, ना ही प्रियंका गांधी ने कुछ बोला और ना ही सोनिया गांधी ने कुछ कहा। तो यहां पर इसीलिए ये सवाल अब उठाया जा रहा है गिरिराज सिंह की तरफ से, जो पिछले साल PM मोदी की सुरक्षा में चूक हुई थी यहां पर पंजाब के अंदर, उसको लेकर के सवाल उठाए जा रहे हैं कि यहां पर विपक्ष जो है PM मोदी को मारने की साजिश रच रहा है, हत्या की साजिश यहां पर रची जा रही है। लेकिन अब इसी बीच सवाल ये उठता है कि क्या सच में विपक्ष जो है ये चाहता है। दरअसल अगर बात की पूरा घटनाक्रम पिछले साल का है। पिछले साल जनवरी में प्रधानमंत्री narendra modi की पंजाब यात्रा के दौरान सुरक्षा में भारी चूक का मामला सामने आया था। इसके बाद प्रधानमंत्री narendra modi को वापस एयरपोर्ट लौटना पड़ा था। प्रधानमंत्री की सुरक्षा में हुई चूक के लिए जो जिम्मेदार अधिकारी हैं, उन अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई में भी देरी हो रही है और उससे जो है केंद्र सख्त नाराज है। हाल ही में आपको बता दें तो केंद्र ने राज्य सरकार से कार्रवाई की रिपोर्ट मांगी है और गृह सचिव ने इस मुद्दे को लेकर मुख्य सचिव से भी बात की है। जिम्मेदार अधिकारियों के खिलाफ इसी महीने में चार्जशीट फाइल होने की उम्मीद भी जताई जा रही है। दरअसल प्रधानमंत्री की सुरक्षा में हुई चूक के मामले की जांच के लिए सुप्रीम कोर्ट की तरफ से पांच सदस्यों की एक कमेटी गठित की गई थी, जिसकी अगुवाई रिटायर्ड जस्टिस इंदु मल्होत्रा ने की थी। और आपको बता दें कि छह महीने पहले जांच कमेटी ने अपनी रिपोर्ट जो है उसको पेश किया था, जिसमें राज्य के तत्कालीन मुख्य सचिव अनिरुद्ध तिवारी, उनके साथ-साथ पुलिस प्रमुख एस चट्टोपाध्याय और अन्य शीर्ष अधिकारियों को चूक के लिए इसमें जिम्मेदार ठहराया गया था। चूक के लिए जो है जिम्मेदार बताया गया था इन सब लोगों को, इन सब अधिकारियों को।
और उसके बाद अगर बात की जाए तो इस हफ्ते की शुरुआत में केंद्रीय गृह सचिव अजय भल्ला ने पंजाब के मुख्य सचिव विजय कुमार जंजुआ से कार्रवाई की रिपोर्ट जमा करने को कहा था और इसमें राज्य सरकार की तरफ से जो दोषी अधिकारी हैं उनके खिलाफ कार्रवाई में देरी का भी जिक्र किया गया था कि कैसे इतना समय लगाया जा रहा है। दोषी अधिकारियों के खिलाफ राज्य सरकार ने, आपको बता दें, अभी तक कोई भी एक्शन नहीं लिया है, इसमें कोई भी कार्रवाई अभी तक नहीं की गई है। और जिस समय ये घटना हुई थी उस समय पंजाब में Congress के नेतृत्व वाली सरकार के मुखिया चरणजीत सिंह Channi मुख्यमंत्री थे। तो इसलिए अब ये गिरिराज सिंह की तरफ से सवाल उठाया गया। ये पूरा जो मामला था हमने आपको विस्तार पूर्वक बताया कि कैसे पीएम की सुरक्षा में चूक हुई। एक साल से ज्यादा का समय बीत चुका है। पहले वहां पर Congress की सरकार थी, उसके बाद चुनाव हुए, फिर वहां पर आम आदमी पार्टी की सरकार आई, लेकिन अभी तक जो दोषी इसमें अधिकारी हैं उन पर कोई भी एक्शन नहीं लिया गया है। और इसी को लेकर अब ये सवाल उठ रहे हैं कि क्या विपक्ष जो है वो PM मोदी की हत्या करवाना चाहता है। गिरिराज सिंह ने आगे कहा कि नौ सालों में लोगों के मन में मोदी सरकार को लेकर एक उम्मीद जगी है। फिर आगे उन्होंने बात को बढ़ाया और कहा कि PM मोदी ने जो काम किया, ग्यारह बारह करोड़ घरों में शौचालय दिया, बिजली दी, पानी दिया, उज्जवल योजना भी दी। ऐसे में लोगों के मन में उम्मीद जगी कि ये जो व्यक्ति है ये गरीबों का उद्धार कर सकता है। और सेना को भी यही लगता है, सेना का भी जिक्र किया गया। अब यहां पर अगर बात की जाए, सवाल विपक्ष पर जो उठ रहे हैं ये उठे भी क्यों ना, क्योंकि हाल ही में आपको बता दें सिर्फ पंजाब की घटना नहीं है, Rajasthan Congress के प्रभारी, Rajasthan में चुनाव आने वाले हैं, वहां के जो प्रभारी हैं Congress के sukhjinder singh randhawa, उन्होंने प्रधानमंत्री मोदी को खत्म करने की बात कही है रैली में। sukhjinder singh randhawa ने कहा कि वह अपने सभी जो नेता हैं उनसे अपील करते हैं कि आपस में लड़ाई खत्म करो और मोदी को खत्म करने के बारे में सोचो। ये हाल ही का अभी लेटेस्ट बयान आया Congress की तरफ से। आगे वो कहते हैं कि अगर हम मोदी को खत्म कर सकते हैं तो हिंदुस्तान बच सकता है, अगर मोदी यहां है तो हिंदुस्तान खत्म हो जाएगा। यहां पर Rajasthan में चुनाव बेशक आने वाला है, लेकिन लड़ाई होनी चाहिए, मुद्दों की लड़ाई होनी चाहिए। यहां पर लोगों के लिए कौन ज्यादा विकास कार्यों को कर सकता है उस पर बात होनी चाहिए, डेवलपमेंट वर्क को लेकर बात होनी चाहिए। लेकिन यहां पर Congress की तरफ से क्या किया जा रहा है, क्या कहा जा रहा है, प्रभारी कह रहे हैं सीनियर लीडर Congress के कि मोदी को खत्म करना पड़ेगा। वहीं रंधावा ने यह भी कहा कि मोदी ने चुनाव जीतने के लिए कहीं पुलवामा हमला तो नहीं करवा दिया, जांच करवाओ। यह कहा जा रहा है Congress पार्टी की तरफ से कि जो 2019 में पुलवामा का हमला हुआ था वो कहीं PM मोदी ने तो नहीं करवाया चुनाव जीतने के लिए, जांच होनी चाहिए। तो यहां पर सवाल यह उठता है, Congress पार्टी जो ये सवाल उठा रही है पुलवामा हमले को लेकर, आतंकवाद के खिलाफ जिस समय इस समय जीरो टॉलरेंस की नीति जो है वो अपनाई जा रही है। 2009 में भी चुनाव था लोकसभा का, उससे पहले मुंबई में ताज हमला हुआ था, उसको भी यहां पर Congress के नेताओं ने साथ में बॉलीवुड वालों के साथ में मिलकर उसको जो है आरएसएस की साजिश बताया था, वो तो अजमल कसाब जिंदा पकड़ा गया था। और उस समय Congress ने कार्रवाई क्यों नहीं की थी, Congress ने कोई सर्जिकल स्ट्राइक या एयर स्ट्राइक क्यों नहीं की थी, सेना तो तैयार थी।
अब Congress के जो अडानी पर आरोप लगाए जा रहे हैं उस पर भी गिरिराज सिंह ने इस दौरान बात कही। गिरिराज सिंह ने कहा कि गौतम अडानी तो बस एक बहाना है विपक्ष के लिए। अडानी ने खुद बयान दिया कि बैंक और एलआईसी ने भी ये बयान दिया, ये मोदी को गा, गाली देना जो इनका काम है, क्योंकि मोदी पर कोई और आरोप तो लगा नहीं सकते, इसलिए यहां पर अडानी बार बार ले आते हैं। फिर आगे giriraj singh ने कहा कि जबकि अडानी ने खुद कहा कि मुझे जो पहला ब्रेक मिला इस इंडस्ट्री में वो राजीव गांधी से मिला, और राजीव गांधी Congress की तरफ से प्रधानमंत्री बने थे। और गौतम अडानी ने साफ कहा है कि सरकार किसी की भी आई हो, चाहे बीजेपी की आई हो चाहे Congress की आई हो, उसमें मेरा जो बिजनेस आगे चला है, चाहे फिर वो पोर्ट्स का हो या फिर बाकी अन्य बिजनेस हो। वहीं गिरिराज सिंह ने Rahul gandhi को लेकर भी बयान दिया, Rahul gandhi को घेरा उन्होंने। गिरिराज सिंह ने कहा कि देश का एक नेता बाहर जाकर लोकतंत्र को गाली दे और संसद को गाली दे, इतना बड़ा झूठ बोलने वाला व्यक्ति देश में कम ही लोग हैं। यहां पर आपको बता दें, देशद्रोह का मुकदमा चलाने की भी बात की थी गिरिराज सिंह ने। वहीं आगे उन्होंने कहा कि देश उन्हें पप्पू कहता है, नेता थोड़ी ना कहता है। संसद में बावन मिनट जो है उन्होंने भाषण दिया है और वो कहते हैं कि मुझे बोलने नहीं दिया जाता। क्या बच्चों की तरह यहां पर बात करते हैं वो। संसद में तो सब चीजें रिकॉर्ड होती हैं। ये दरअसल बार बार जो कहा जा रहा है बीजेपी की तरफ से कि जो शीतकालीन सत्र था उसमें Rahul gandhi पूरी तरह से गायब रहे, उसके बाद एक भी परसेंट उनकी अटेंडेंस नहीं है वहां। बजट सत्र शुरू हुआ तो यहां पर Rahul gandhi आए, बावन मिनट जो है उनको यहां पर बोलने का जिक्र किया जा रहा है। जब उस दौरान स्पीच हुई थी वो भी काफी लंबी स्पीच रही थी, फिर कैसे बोल देते हैं बाहर जाकर Rahul gandhi की मुझे बोलने नहीं दिया जाता। बहरहाल अब इसको लेकर आपका क्या कहना है जो ये गिरिराज सिंह ने बात कही है कि PM मोदी को मारने की जो है वो साजिश चल रही है, और इसी बीच साथ में ही Rajasthan Congress का भी बयान आता है, वहां के प्रभारी का बयान आता है कि मोदी को खत्म करो। अब इसको लेकर आपका क्या कहना है, आपकी क्या राय है, आप हमारे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर कर सकते हो और इससे जुड़े तमाम अपडेट के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।